नमस्कार, निर्माण IAS के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम The Hindu और द इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित लेखों का सम्मिलित विश्लेषण देखेंगे। आज के लेख का शीर्षक है भारत बांग्लादेश संबंध। The Hindu में प्रकाशित लेख के लेखक हैं सैयद मुनीर खरसू, जो international think tank the Institute for Policy Advocacy and Governance के चेयरमैन हैं और इसके साथ ही द इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित लेख के लेखक सैयद मुजम्मर अली हैं, जो भारत में बांग्लादेश की तरफ से हाई कमिश्नर हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का लेख, जान लेते हैं इसका संदर्भ क्या है। भारत हमेशा बांग्लादेश से अपना संबंध मजबूत करने के लिए दो कदम आगे बढ़कर पहल करता रहा है। निश्चित रूप से 3 से 6 अक्टूबर के बीच होने वाली पीएम शेख हसीना की इस यात्रा से भारत बांग्लादेश के संबंधों में कुछ सकारात्मक विकास को दिशा देने की उम्मीद की जा रही है। ये दोनों देशों के आम चुनाव के बाद पहली आधिकारिक यात्रा होगी। इस बार प्रधानमंत्री हसीना वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के तहत इंडिया इकोनॉमिक समिट को संबोधित करने के बाद भारत के साथ द्विपक्षीय वार्ता को संबोधित करेंगी। भारत के बेहद खास रिश्ते वाले देशों में बांग्लादेश का नाम सबसे आगे है, वह भी बांग्लादेश के जन्म के समय से ही। भारत बांग्लादेश के साथ न केवल इतिहास बल्कि संस्कृति, भाषा एवं भौगोलिक सीमा भी साझा करता है। वास्तव में इंदिरा गांधी ने बांग्लादेश को तत्कालीन पश्चिमी पाकिस्तान से निपटने में सहयोग किया। ऐसे में बांग्लादेश के साथ भारत का कूटनीतिक एवं राजनीतिक संबंध स्थापित होना स्वाभाविक है। वर्तमान समय में माननीय प्रधानमंत्री मोदी और शेख हसीना ने भारत बांग्लादेश के रिश्ते को स्वर्ण अध्याय या गोल्डन चैप्टर कहकर संबोधित किया है। आइए देखते हैं भारत बांग्लादेश का इतिहास क्या रहा है। 1971 में पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान के बीच बांग्लादेश मुक्ति युद्ध शुरू हुआ और भारत ने पूर्वी पाकिस्तान की ओर से हस्तक्षेप किया। इसके परिणाम में बांग्लादेश राज्य के रूप में पाकिस्तान से पूर्वी पाकिस्तान की स्वतंत्रता को सुरक्षित करने में मदद की गई। बांग्लादेश मुक्ति युद्ध के प्रणेता शेख मुजीबुर रहमान थे, जिनके नेतृत्व में भारत बांग्लादेश के संबंधों में प्रगाढ़ता बढ़ी और पिछली द्विपक्षीय यात्रा के दौरान बांग्लादेश मुक्ति युद्ध में भारतीय शहीदों के योगदान को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए दोनों देशों के द्वारा सोमानोना कार्यक्रम आयोजित किया गया। आइए अब देखते हैं कि वर्तमान संदर्भ में भारत बांग्लादेश संबंधों में क्या मुख्य आयाम है।
सबसे पहले देखते हैं भूमि सीमा समझौता क्या है। ये समझौता बांग्लादेश के तत्कालीन प्रधानमंत्री रहमान एवं इंदिरा गांधी के बीच किया गया था। यह एक प्रयास था सीमा विवाद को सुलझाने का, जिससे 2015 में दोबारा हस्ताक्षर करके और भी प्रभावशाली बनाया गया। इस समझौते के द्वारा दोनों देशों के बीच एक सौ बासठ एनक्लेव की अदला बदली का समझौता हुआ। अब भारत और बांग्लादेश के एनक्लेव में रहने वाले लोगों को संबंधित देश की नागरिकता तथा नागरिक को मिलने वाली सभी सुविधाएं मिल सकेंगी। आइए अब समझते हैं सुरक्षा और आतंकवादी संबंधी समस्याओं को लेकर दोनों देशों का रुख क्या है। पिछले कुछ वर्षों में भारत एवं बांग्लादेश के बीच इस मुद्दे पर सुधार हुआ है। सन 1956 से पूर्वोत्तर भारत के निवासियों के बीच बढ़ते हुए जातीय अलगाववाद के कारण विद्रोह का सामना करना पड़ा है। Liberation Front of Assam, Tripura National Liberation जैसे प्रमुख विद्रोही समूह हैं जो पूर्वोत्तर भारत में आतंक का माहौल बनाए हुए हैं। साथ ही रोहिंग्या मुसलमानों का संदर्भ भी आपसी संबंधों को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर रहा है। किंतु बांग्लादेश और भारत के सामूहिक प्रयास से ये मुद्दा काफ़ी हद तक सुलझा लिया गया है, परंतु इस दिशा में और संवाद एवं सहयोग की आवश्यकता है। अब देखते हैं कि ऊर्जा सहयोग को लेकर दोनों देशों की क्या भूमिका है। दोनों राष्ट्रों के मध्य सिक्योरिटी और सिविल न्यूक्लियर सेक्टर से जुड़े 22 समझौते हुए हैं। वर्तमान समय में भारत बांग्लादेश को 1160 मेगावाट विद्युत ऊर्जा प्रदान कर रहा है। अप्रैल 2017 से भारत ने विद्युत क्षेत्र में 4.5 बिलियन डॉलर क्रेडिट बांग्लादेश को प्रदान कर रहा है। भारत ने अतिरिक्त 13 बिलियन डॉलर का ऊर्जा के क्षेत्र में निवेश करने पर भी समझौता किया है। इसके अलावा भारत सार्क एवं बीमस्टेक जैसे क्षेत्रीय संगठन में भी बांग्लादेश को ऊर्जा क्षेत्र में पूर्ण सहयोग दे रहा है। वर्ष 2017 में दोनों देशों के बीच सुरक्षा, ऊर्जा एवं संयोजकता सहयोग को बढ़ाने के लिए लगभग 24 एमओयू पर भी हस्ताक्षर हुए हैं। अब देखते हैं कि द्विपक्षीय क्षेत्रीय संयोजकता यानी एमओयू क्या है। भारत बांग्लादेश के संबंधों को सुदृढ़ बनाने के लिए क्षेत्रीय संयोजकता अति महत्वपूर्ण है। इस दिशा में भारत ने बांग्लादेश में अवसंरचना की उन्नति के लिए अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए के कर्ज का ऐलान किया है। पूर्वी भारत को बांग्लादेश से जोड़ने के लिए कोलकाता ढाका बस सेवा एवं रेल सुविधा के क्षेत्र में सामूहिक कार्यों पर काम चल रहा है। अब देख लेते हैं कि सुरक्षा संबंधी मामलों को लेकर दोनों देशों का क्या पक्ष है। भारत की पिछली यात्रा में दोनों पक्षों के बीच सुरक्षा के विषय में पांच एमओयू पर हस्ताक्षर हुए थे। सुरक्षा संबंधी मुद्दों में कुल पांच बातों पर चर्चा हुई थी, जिसमें सामान्य सहयोग, प्रशिक्षण विनिमय, हथियारों के लेन देन, सुरक्षा वित्त सहयोग एवं मेडिकल सहयोग शामिल था। अब दोनों देश इन एमओयूज पर समझौते के क्रियान्वयन पर कार्य करेंगे।
आइए जान लेते हैं व्यापार और निवेश की क्या स्थिति है। विगत वर्षों में दोनों देशों के बीच व्यापारिक संबंधों में प्रगाढ़ता बढ़ी है। 2018 में बांग्लादेश भारत का सबसे बड़ा आयातक देश रहा है। लगभग 8.8 बिलियन डॉलर की कारोबार की संभावनाओं की पहचान भी की गई है। पिछले दिनों दोनों देशों के बीच ब्रॉडबैंड नेटवर्क सेवा की भी शुरुआत की गई है एवं दोनों देशों के बीच लगभग 10 बिलियन डॉलर तक का व्यापार प्रति वर्ष होता है। बांग्लादेश ने भारत को तीन एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन पर भी काम करने का अवसर प्रदान किया है। इसके साथ ही यहाँ ये भी ध्यान रखने वाली बात है कि बांग्लादेशी टूरिस्ट के संदर्भ में भारत में 2018 में आए कुल टूरिस्ट विजिट के दौरान इन बांग्लादेशी टूरिस्ट का सहभागिता 21.6 प्रतिशत थी और इसके अंतर्गत भी 83.7 परसेंट टूरिस्ट थे, जबकि 10.28 परसेंट मेडिकल पेशेंट्स थे। वर्तमान समय में भारत के हेल्थ टूरिज्म राजस्व में इन बांग्लादेशियों का जो योगदान है वो 50 प्रतिशत के करीब है। अब जान लेते हैं लाइन ऑफ क्रेडिट को लेकर दोनों देशों में क्या समझौता हुआ है। भारत ने बांग्लादेश को 8 बिलियन डॉलर के तीन लाइन ऑफ क्रेडिट का प्रस्ताव दिया है, जबकि दूसरे लाइन ऑफ क्रेडिट अभी प्रक्रिया में है। भारत सरकार ने बांग्लादेश को अवसंरचनात्मक विकास के लिए 5 बिलियन डॉलर क्रेडिट की अलग से बात कही है। इससे ये स्पष्ट होता है कि भारत ने बांग्लादेश के विकास में अहम भूमिका निभा रहा है। हमारे द्विपक्षीय संबंध एक नए बहुआयामी, बहुपक्षीय और आपसी संबंधों के आधार पर तय होंगे। बांग्लादेशी प्रधानमंत्री शेख हसीना के आगामी भारत दौरे और भारत के राजनीतिज्ञों से मुलाकात द्विपक्षीय संबंधों को और अधिक सुदृढ़ता प्रदान करेगा। हाल ही में विदेश मंत्री एस जयशंकर के बांग्लादेशी दौरे पर बांग्लादेश के विदेश मंत्री के साथ हुई मुलाकात में एनआरसी का मुद्दा उठाया गया। भारतीय विदेश मंत्री ने कहा कि एनआरसी का मुद्दा भारत का आंतरिक मामला है और इससे हमारे बांग्लादेश के संबंधों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। हालांकि प्रश्न ये है कि एनआरसी में छूटे लोगों के लिए ये दावा किया जाता है कि ये लोग बांग्लादेश के निवासी हैं, फिर ये मुद्दा केवल भारत के आंतरिक मामले तक कैसे सीमित हो सकता है। उम्मीद है कि हाल ही के वर्षों में दोनों देशों के द्वारा किए गए प्रयास द्विपक्षीय संबंधों को नए आयाम प्रदान करने में कारगर होगा। साथ ही संबंधों को बहुआयामी, बहुमुखी, नवीन गतिशीलता प्रदान करने में बांग्लादेशी प्रधानमंत्री का ये भारत दौरा राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक क्षेत्रों को भी नवीन प्रोत्साहन देगा, जिसमें थ्री सीज का मंत्र भी कारगर होगा, यानी कॉरपोरेशन, कोऑर्डिनेशन और कंसोलिडेशन भी इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। आइए जान लेते हैं इस विषय से संबंधित आज का मुख्य परीक्षा प्रश्न क्या है। भारत बांग्लादेश संबंध कूटनीतिक संबंधों से अधिक नागरिक संबंधों के संदर्भ को आत्मसात करता है, जिसमें सांस्कृतिक और ऐतिहासिक वृत्तियां जुड़ी हैं। परंतु असम एनआरसी से जुड़ा मुद्दा भविष्य में दोनों पड़ोसी राष्ट्रों के नागरिक संबंधों को प्रभावित करने वाला प्रतीत हो रहा है। विश्लेषण कीजिए।
हमें उम्मीद है हमारा आज का ये प्रयास आपकी विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में सहायक सिद्ध होगा। निर्माण IAS के यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।